प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आज का हमारा विषय है मात्राएँ, शब्द और वाक्य। बच्चों, मात्राओं के बिना हम शब्द नहीं बना सकते और अगर हम शब्द ही नहीं लिख लिख पाएँगे तो वाक्य कैसे बनाएँगे? तो बच्चों, मात्राएँ हमारे हिंदी विषय के लिए बहुत ही ज़रूरी हैं। तो इन चित्रों में आप देख रहे हैं, बाजा लिखा हुआ है, बाजा पर नीले रंग से आ की मात्रा लगी हुई है और किला किला में छोटी ई और आ की मात्रा है, चूहिया में ऊ की और ई की मात्रा है, रेल में ए की मात्रा है, बैल में ए की मात्रा है, ओखली में ओ की मात्रा है। तो बच्चों, ऊपर दिए गए चित्रों के नामों में आपने नीले रंग से कुछ चिन्ह लगे हैं, जैसे किला शब्द में क के साथ छोटी ई और ल के साथ अ का चिन्ह लगा हुआ है। ये चिन्ह मात्राएँ कहलाते हैं। बच्चों, स्वरों को हम सीधे व्यंजन के साथ नहीं लिखते हैं, उनके चिन्ह बना दिए गए हैं, उन्हीं चिन्हों को मात्राएँ कहते हैं। इन चिन्हों को व्यंजन के साथ मात्रा के रूप में लगाया जाता है। बच्चों, अस्वर की कोई मात्रा नहीं होती है, पर यह प्रत्येक व्यंजन में मिला होता है। व्यंजन के साथ जुड़ने पर स्वर का रूप बदल जाता है, वही मात्रा, वही रूप मात्रा कहलाता है। तो बच्चों, ये परिभाषा है मात्रा की। उसके बाद हम स्वरों की मात्राएँ कैसे लगाते हैं वो देखेंगे। ग में हमने आ की मात्रा लगाई तो हमने ग बोला गा, तो गा से हमने शब्द बनाया गाय, गाना। ऐसे ही जब हमने च में ई की मात्रा लगाई, छोटी ई की, तो हमने बोला चिड़िया। और छोटी ई की मात्रा के शब्द हैं दिन, किताब, कविता, गिलास। जब हमने च में बड़ी ई की मात्रा लगाई तो हमने उसको बोला ची, मतलब जब हम बड़ी ई की मात्रा लगाएँगे इसको लंबा करके बोलेंगे, जैसे चीता, गीता, चील, चाबी। तो ऐसे हमने उसको लंबा करके बोला। ग में जब हम छोटे ऊ की मात्रा लगाएँगे तो गुड़िया, गुलाब, पुलाव, इसको हमने आराम से बोला। लेकिन जब हम बड़े ऊ की मात्रा लगाएँगे तो इसका हम थोड़ा सा लंबा करके बोलते हैं। जैसे स में लगाया ऊ की मात्रा तो सूरज, जूता, इस प्रकार से बड़े ऊ की मात्रा। धूप, दूध। उसके बाद व में जब हमने री की मात्रा लगाई, उस व को जब हमने री में मिलाया तो हमने बोला व्री, वृक्ष। ऐसे ही कृषक, कृपा।
आगे है ए की मात्रा। श में जब हमने ए की मात्रा लाई तो श बना शेर शेर। ऐसे ही बेर, केला, मेला। ब में जब हमने ए की मात्रा लगाई तो हमारा शब्द बना बैल। थ में ए की मात्रा लगाई थैला, गैस, पैसा। ट में जब हमने ओ की मात्रा लगाई तो टोपी और शब्द बने ओ की मात्रा के कोयल। और क में जब हमने औ की मात्रा लगाई तो कौआ, चौकी, मौसी। तो इस प्रकार से ये हमारी सारी मात्राएँ हैं। बच्चों, र में ऊ की मात्रा नीचे नहीं लगती, उसके मध्य में लगाई जाती है। छोटे ऊ की मात्रा को लगाएँगे र के पीछे तो छोटा सा कर्व के रूप में होगा, जैसे रुपया, रुई। और जब हम र में बड़े ऊ की मात्रा लगाएँगे तो हम बोलेंगे रूप, डमरू और ऐसे ही री की मात्रा जो कि मैंने अभी आपको ऊपर भी बताई थी, गृह, कृपा, मृग। ओके बच्चों, ये हमारी मात्राएँ हैं। हिंदी हिंदी में ग्यारह स्वर होते हैं और हमारी मात्राएँ भी इसी प्रकार होती हैं। उसके बाद है शब्द। अब देखिए, वर्णों को मिलाकर हमने शब्द बनाए हैं। जोकर, कौआ तो पहले हमने क लिखा, औ की मात्रा लगाई, अ और फिर आ की मात्रा। तो इस प्रकार हमने मात्रा को मिलाकर शब्द बनाए। बिना मात्राओं के भी शब्द होते हैं। देखिए, कमल, पनघट। हमने देखा कि वर्णों के मेल से सब शब्द बन गए हैं। हर शब्द की का कोई ना कोई अर्थ निकल रहा है। तो हमारी शब्द की डेफिनेशन है, वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। तो इसी प्रकार जब हमने वर्णों को ठीक प्रकार से लिखा तो हमारा बना पनघट, ये शब्द है। और अगर हमने उलट पुलट करके लिख दिया तो ये शब्द नहीं है, घपनट, ये कोई शब्द नहीं है। तो इस प्रकार सब शब्दों के सार्थक समूह को का हो, होना ज़रूरी है, जिससे जिसका कोई अर्थ निकले। उसके बाद है वाक्य। नीचे गए नीचे चित्र के नीचे दिए गए शब्दों के मेल को ध्यान से पढ़िए। तो देखिए हमने शब्द मिला रखे हैं, रानी प्लस पढ़ प्लस रही प्लस है। फिर दूसरा है रानी पढ़, पहला है रानी पढ़ रही है, उसके बाद लिखा है पिताजी, फिर खाना, फिर खा रहे हैं। तो जब हमने इन शब्दों को मिलाया तो हमारा वाक्य बना पिताजी खाना खा रहे हैं। बंदर पेड़ पर बैठा है। तो इस प्रकार हमने शब्दों को सही तरीके से लिखा तो हमारा वाक्य बना। ऊपर शब्दों को जोड़कर बनाए गए वाक्य हैं। वाक्यों को पढ़ने पर इनका अर्थ समझ में आ रहा है।
शब्दों के समूह से वाक्य बनता है और हर वाक्य का अर्थ होता है। तो इसकी डेफिनेशन है, इसकी परिभाषा है बच्चों, शब्दों के सार्थक समूह को शब्द वाक्य कहते हैं। जब हम शब्दों को मिलाते हैं और उनका कोई अर्थ निकलता है तो वह वाक्य बन जाता है। जैसे शब्दों को सही क्रम में रखकर ही हम अर्थपूर्ण वाक्य बना सकते हैं। जैसे हमने पहला लिखा है, बंदर है पर बैठा पेड़, इसका कोई अर्थ नहीं निकल रहा तो ये वाक्य नहीं है। और दूसरा है, बंदर पेड़ पर बैठा है तो इसका इसका तो अर्थ हमें पता चल रहा है, हमें समझ आ रहा है। तो इसी प्रकार बच्चों, जब हम शब्दों को ठीक प्रकार से जोड़ते हैं तभी हमारा वाक्य बनता है। तो आज हम मैंने आपको समझाया मात्राएँ, शब्द और वाक्य। तो आप लोग इस पाठ को बहुत ही ध्यान से पढ़िएगा, समझिएगा। मात्राओं को समझिए, छोटी ई की मात्रा कहाँ लगती है, बड़ी ई की कहाँ लगती है। और अगर आपको फिर भी कुछ समझना आए तो आप मुझसे पूछिएगा। आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं कि आपको और क्या समझना है। आप इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, कमेंट ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब करिए। ओके बच्चों, बाय बाय।